हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सब लोग आसा करता हूँ सभी बहुत अच्छे होंगे दोस्तो आप जानते हैं कि मैंने आपको इंगलिस की कट ओफ अवेलेबल कराई थी और आप निश्चिंत रहें जो कट ओफ आपको अवेलेबल कराई गई फाइनल मेरिट भी उसी के बिल्कुल आसपास रहने की पूरी संभावना है दोस्तो आज का मेरा वीडियो मेरे उन सभी मित्रों के लिए है जिनोंने अन्य विस्यों से एल्टी की परिक्षाद दी है दोस्तो आप मेंसे जिनोंने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है मुझे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ब्रेस कर दीजिए जिससे आपको सभी महत्पूर्ण जानकरियां पहुँचाई जा सकें चलिए दोस्तो जाड़ा टाइम ना लगाते वे शुरू करते हैं आज का वीडियो तो दोस्तो यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले हिंदी सब्जेक्ट की क्योंकि आप मैंसे ही बहुत बच्चोंने मुझे हिंदी की कटॉप जानने के लिए बोला था तो दोस्तों यहां पर हमारे किये गए विसलेशन के द्वारा जो हमें हिंदी की मेरिट यहां पर निकलती आती दिख रही है देखिए ओ जनरल के लिए 63 से 67 के बीच में जनरल के लिए हिंदी की मेरिट 63 से 67 के बीच में लगती यहां दिख रही है इसका मतलब यह है कि आप अगर इसके आसपास हैं तो आप Save Zone में हो सकते हैं यहाँ पर OBC की बात करें तो वो 60 से 63 के बीच में अगर SC Work की बात करें तो 48 से 52 के बीच में ST Work की बात करें तो 50 से 54 के बीच में दोस्तों यहाँ पर अगर Science Subject की बात करें तो वहाँ पर General की जो Merit निकल के आ रही है वो 62 से 66 के बीच में इसमें अगर OBC की बात करें तो 60 से 63 के बीच में अगर SC Work की बात करें तो 45 से 50 के बीच में और अगर ST वर्ग की बात करें तो 48 से 52 के बीच में यहाँ पर मेरिट लग रही है निकल के आ रही है दोस्तों अगर यहाँ पर हम math से subject देखें इसकी मेरिट थोड़ी high रह सकती है तो अगर इसकी मेरिट देखें तो general के लिए 63 से 68 के बीच में SC वर्ग की बात करें तो 42 से 46 के बीच में ST वर्ग की बात करें तो 45 से 50 के बीच में और अगर OBC की बात करें तो 58 से 62 के बीच में दोस्तों अब यहाँ पर अगर SST general subject की बात करें तो इसकी मेरिट थोड़ी high रह सकती है तो इसकी merit अभी जो निकल के आ रही है आप लोगों से ही किये गए विसलेक्षन से तो वो 68 से 72 के बीच में और दोस्तो आप जानते ही हैं कि मैंने English की merit आपको पहले ही बताई हुई है जिसने वो वीडियो नहीं देखा है मैं description में उसका link डाल रहा हूँ आप चेक कर लीजेगा और दोस्तो बिलकुल निश्चिंत रहें और दोस्तो यहाँ पर आपको एक बात बता दूँ कि जो भी आपको यहाँ पर merit बताई गई है सब्जेक्स की final merit भी इसी के आसपास रहने की पूरी पूरी संभावना है और देखे जिनके marks कम बन रहे हैं वो बिलकुल भी परिसान नहों और आयो की final merit आने का थोड़ा इंतजार कर लें और चैनल के द्वारा भी हर नए update की आपको इसमें जानकरी दी जाएगी तो जुड़े रहें तो दोस्तों अगर आपकी कोई भी query हो तो मुझे comment में बताईए इस चैनल पर आपको आपके हर सवाल का जवाब दिया जाता है और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कीजिए और अपने किसी भी query अपने किसी भी confusion को आप मेरे साथ share कर सकते है आपकी पूरी help की जाएगी और चैनल को subscribe कर लिजेगा जिससे आगे भी आपको ऐसी information दी जा सके ओके दोस्तों सभी को best of luck नमस्कार